दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज संभावित प्रश्न की वीडियो में हम देखने वाले हैं टॉप 26 क्वेश्चन आंसर्स जो कि 100% परीक्षाओं में दोस्तों पूछे जाएंगे। इस प्रकार के प्रश्न हमेशा से पूछे जाते रहे हैं, आगे भी पूछे जाएंगे, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। 26 में से आप लोग कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है। प्रेम मंदिर कहाँ स्थित है? फटाफट आंसर बता दीजिए कमेंट बॉक्स में। प्यारे दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्रमुख लक्षण है? तो भारत की इकोनॉमी या भारत की अर्थव्यवस्था दोस्तों किस प्रकार की है, जल्दी से आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों मिश्रित अर्थव्यवस्था। मिश्रित अर्थव्यवस्था का मतलब है दोस्तों यहाँ पर पूंजीवादी अर्थव्यवस्था भी है और समाजवादी अर्थव्यवस्था भी है, यानी कि यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर के लिए भी दोस्तों काम है और गवर्नमेंट सेक्टर का अपना काम है। तो राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, महिलाओं के मानसिक स्वास्थ्य में सुधार के लिए केंद्र सरकार ने स्त्री मनोरक्षा परियोजना को कब शुरू किया? स्त्री मनोरक्षा परियोजना को कब शुरू किया है? दोस्तों 2 मार्च 2022 को, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, योजनाओं से संबंधित क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में आते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से कब निकाल आ, निकाला गया? दोस्तों प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से निकाला गया था 2006 में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सौर परिवार के निम्नलिखित ग्रहों में से सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा नेपच्यून, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारी जो मास्टर PDF है 6000 क्वेश्चन आंसर्स की, ये मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ की PDF है और इसमें मैंने सारे सब्जेक्ट को कवर किया है। आप चाहे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, जिस एग्ज़ाम में हिस्ट्री पूछी जाती है, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, तो आप इस PDF को लीजिए, इससे बेस्ट कुछ नहीं है, आपको कुछ अलग से पढ़ना नहीं पड़ेगा और मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ की है। दोस्तों 200 से ढाई सौ रुपये की आपकी एक सब्जेक्ट की बुक मिलेगी मार्केट में अगर आप लेने जाएंगे, और यहाँ पर मैं आपको सारा कंटेंट दे रहा हूँ मात्र डेढ़ सौ रुपये में।
आप मुझे इस नंबर पर मैसेज करके भी PDF ले सकते हैं। सिर्फ मैसेज करिएगा कि सिक्स थाउजेंड क्वेश्चन आंसर्स की PDF लेनी है। अगला क्वेश्चन है, हॉकी में पेनल्टी स्ट्रोक कितनी दूरी से मारा जाता है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा आठ गज की दूरी से, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, कौन सा उत्तक भोजन को एक पौधे के विभिन्न अंग तक पहुंचाता है? तो कौन सा उत्तक भोजन को एक पौधे के विभिन्न अंग तक पहुंचाता है? राइट आंसर दोस्तों रहेगा फ्लोएम, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एट आता है, व्यक्तिगत व्यय योग्य या प्रयोज्य आय यानी कि डिस्पोजेबल इनकम का अर्थ क्या है? देखिए डिस्पोजेबल इनकम होती है दोस्तों, जो व्यक्ति की आय है, ठीक है ना, जो इनकम है, उसमें से प्रत्यक्ष कर को जब माइनस कर देते हैं वो बचती है डिस्पोजेबल इनकम। तो राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, बी। अगला क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति श्रेणी के छात्रों को गुणवत्ता गुणवत्ता शिक्षा और अवसर प्रदान करने के लिए लक्ष्य के साथ केंद्र सरकार ने पीएम श्रेष्ठ योजना कब शुरू की? दोस्तों राइट आंसर रहेगा 6 दिसंबर 2021 को, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ था? दोस्तों गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ था? तो right answer is San Francisco, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। ग्यारहवा क्वेश्चन है, मोहनदास करमचंद गांधी की माता कौन थी? मोहनदास करमचंद गांधी की माता कौन थी दोस्तों? पुतली बाई, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर बारह है, कहाँ भागीरथी और अलकनंदा मिलकर गंगा बन जाती है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा देवप्रयाग, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, दामोदर नदी। तो दोस्तों दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? राइट आंसर is Chota Nagpur पठार से, बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान और भारत की सीमा का क्या नाम है? तो राइट आंसर रहेगा रेडक्लिफ लाइन, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, कौन सा एकमात्र ऐसा राज्य है जो बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा हुआ है?
दोस्तों राइट आंसर रहेगा त्रिपुरा, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की आबादी अधिकतम है? दोस्तों उत्तर प्रदेश की, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना में बिहार की अनुमानित आबादी है। तो राइट आंसर दोस्तों 10 करोड़ हो जाएगा। और उत्तर प्रदेश की कितनी है दोस्तों, कमेंट बॉक्स में बताइएगा अगर आप लोगों को पता है। अगला क्वेश्चन आता है, नेटबॉल की प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा नेटबॉल के प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या सात होती है, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, जिम्नास्टिक के खेल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? जिम्नास्टिक के खेल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या दोस्तों आठ होती है, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, संविधान के किस अनुच्छेद में कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिरोध के बारे में बताया गया है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा अनुच्छेद 24, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। इक्कीसवां क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्ग का अधिकार के बारे में बताया गया है? तो राइट आंसर दोस्तों अनुच्छेद तीस रहेगा, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा इक्कीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर बाईस है, लोसांग नामसुंग महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? दोस्तों लोसांग महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो राइट आंसर इज सिक्किम, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, नवरेह महोत्सव कहाँ मनाया गया है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा जम्मू कश्मीर में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, सबरीमाला मंदिर कहाँ स्थित है? प्यारे दोस्तों सबरीमाला मंदिर स्थित है कहाँ पर? केरल में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन आता है, प्रेम मंदिर कहाँ स्थित है? जो कि मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों से पूछा था। प्यारे दोस्तों प्रेम मंदिर है वृंदावन उत्तर प्रदेश में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। छब्बीसवां क्वेश्चन है, लोकटक झील किस राज्य में स्थित है?
प्यारे दोस्तों, लोकटक जो झील है ये किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर रहेगा मणिपुर में। तो 26 में से कितने सही कर पाए हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। और ये टेस्ट का क्वेश्चन है, इसका भी आंसर बताएगा। मोहनदास करमचंद गांधी की माता कौन थी? तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। PDF लेने के लिए only top study app download करिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिए, आपको PDF मिल जाएगी। बाकी 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों, चाहे आप SSC की किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, Railway की कर रहे हैं, पुलिस का कोई एग्ज़ाम है या कोई भी अदर एग्ज़ाम है, जिस एग्ज़ाम में दोस्तों ये सारे सब्जेक्ट आते हैं, तो आप ये मास्टर PDF ले सकते हैं मात्र और मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में। डायरेक्ट लेने के लिए आपको करना होगा दोस्तों एक काम, आ, मुझे इस नंबर पे eight double zero six zero one double six two six screenshot ले लेना इसका, इस पर मुझे एक मैसेज करना होगा कि छः हज़ार क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF का लिंक भेज दीजिए, आपको लिंक भेज दिया जाएगा दोस्तों। ठीक है, सभी क्लासेस के टाइमिंग को नोट करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। वीडियो पसंद आई है तो दिल से लाइक करिए, अपने दोस्तों को, भाई बहन को शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक दोस्तों हमारी ये मेहनत पहुँच सके। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।